हैं, रोज कमाने रोज खाने वाले लोग हैं।
ठीक है प्रियंका, मैं आपको रोक रही हूं, एक बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर दरभंगा में पार्सल ब्लास्ट केस से जुड़ी हुई बड़ी खबर आ रही है।
लेकिन।
न्यूज़ 18 के चंद्रमोहन कुमार की खबर है कि पार्सल ब्लास्ट की जांच कर रहे एजेंसियों को शक है कि जिस बोतल में केमिकल के जरिए धमाका किया गया उसमें सेंसर लगा था। इसके अलावा इस धमाके में सिंथेटिक कपड़े का इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि सिंथेटिक कपड़ा जल्दी आग पकड़ता है। तो सीसीटीवी फुटेज खंगाले गए, संदिग्धों की तलाश हो रही है और अब जो खबर सामने आ रही है कि पार्सल ब्लास्ट की जांच कर रही एजेंसियों को अब यह शक हो रहा है कि जिस बोतल में केमिकल के जरिए धमाका किया गया उसमें सेंसर लगा था। इसके अलावा इस धमाके में सिंथेटिक कपड़े का इस्तेमाल किया गया, क्योंकि सिंथेटिक कपड़ा जो है वो जल्दी आग पकड़ता है। कुछ सीसीटीवी फुटेज भी सामने आए हैं जिसमें कुछ संदिग्ध भी नजर आ रहे हैं और जांच एजेंसियां लगातार इसमें जुटी हुई हैं। पूछताछ का सिलसिला भी चल रहा है और पूछताछ के बाद जो खबरें आ रही हैं, जांच में जो निकलकर सामने आ रहा है, अब ये शक जांच एजेंसियों को है कि जिस बोतल में केमिकल के जरिए धमाका किया गया उसमें सेंसर लगा था और सिंथेटिक कपड़े का इसमें इस्तेमाल किया गया, क्योंकि ये जो कपड़ा होता है वो बहुत जल्दी आग पकड़ता है और इसीलिए इस कपड़े का इस्तेमाल इस केमिकल के साथ इस बोतल में किया गया। तो बोतल में केमिकल के जरिए धमाका हुआ और उसमें सेंसर भी लगा। फिलहाल शक इस बात का एजेंसियों को हो रहा है और उसी के मद्देनजर फिलहाल जांच भी आगे बढ़ रही है। चंद्रमोहन कुमार, जिनकी ये खबर है, वो इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। चंद्रमोहन, जरा बताइए कि अब जांच किस दिशा में आगे बढ़ रही है और क्या शक अब जांच एजेंसियों को हो रहा है?
बिल्कुल, देखिए जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है परत दर परत खुलासे हो रहे हैं और जो मुझे जानकारी मिली है उसके मुताबिक साफ तौर पर जांच एजेंसियां ये कह रही हैं कि हो सकता है कि इस ब्लास्ट के जरिए बर्निंग ट्रेन बनाने का, का शक जो है वो कहीं ना कहीं जांच एजेंसियों को जा रहा है आतंकियों के ऊपर। और माना जा रहा है कि जो बोतल जिसमें ब्लास्ट हुआ था उसमें सेंसर लगे होने का शक है, क्योंकि बंडल में सेंसर और बोतल लगा के उसको रखा गया था पार्सल के डब्बे में, और जैसे ही ट्रेन तेज रफ्तार में आगे बढ़ती उसके बाद उसमें सेंसर के सेंस होने के बाद धमाका हो जाता और, और पूरी ट्रेन जो है वो बर्निंग ट्रेन में तब्दील हो जाती। जांच एजेंसियों को शक है कि ज़्यादा से ज़्यादा आतंकी इसके जरिए जान माल की क्षति पहुंचाना चाहते थे, लेकिन कहीं ना कहीं मिसमैनेज आतंकियों के जरिए हुआ है और यही वजह है कि यह धमाका नहीं हो पाया ट्रेन चलते वक्त में। और जैसे ही स्टेशन पर इस बंडल को उतारकर और प्लेटफॉर्म नंबर एक पर रखा गया तभी यह धमाका हो गया। जाहिर सी बात है अगर सेंसर नहीं रहता तो हो सकता था कि यह धमाका नहीं होता। ऐसे में जांच एजेंसियां अब पूरे मामले को खंगाल रही है और जिन दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है उनसे पूछताछ में कई अहम आगे भी खुलासे हो सकते हैं। तो शक है कि इस बोतल में जो है वो सेंसर लगा हुआ था और उसके जरिए पूरे ट्रेन को बर्निंग ट्रेन बनाने का शक था, शक है।
ठीक है चंद्रमोहन, जरा आप रहिए साथ। जांच एजेंसियां अभी हर पहलू को बड़ी ही बारीकी से खंगाल रहे हैं कि किस तरीके की दरअसल इनकी प्लानिंग थी और वो प्लानिंग को कैसे अंजाम देना चाह रहे थे और इसमें किसके किसके संलिप्त होने की जानकारी है, उस पर भी अभी देखिए जांच चल रही है, संदिग्धों से पूछताछ हो रही है। शक जो अभी फिलहाल जताया जा रहा है कि एक बोतल जिसमें केमिकल था उसमें सेंसर भी लगा हुआ था और सिंथेटिक कपड़े का इस्तेमाल किया गया। ये कपड़ा जो है वो आग बहुत जल्दी पकड़ता है और इसीलिए इसका इस्तेमाल किया गया है। वहीं एनआईए ने इस मामले में लश्कर से जुड़े दो आतंकियों को हैदराबाद से गिरफ्तार किया, जिसका एक सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है। वीडियो में दो आतंकी एक कार से सामान उतारते दिख रहे हैं। ये तस्वीरें देखिए, ये उसी कार की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। दो आतंकी जो हैं वो एक कार से सामान उतारते दिख रहे हैं। डिग्गी बाकायदा खोला उन्होंने, ये सीसीटीवी तस्वीरें सामने आई हैं। फिलहाल इसी के बिहाफ पर दो आतंकी जो इसमें दिख रहे हैं उन्हें गिरफ्तार किया गया है। जनक के पास अपडेट है, उनका रुख कर लेते हैं। जनक।